मैं सबसे पहले दिल्ली के लोगप्रिय मुख्यमंत्री आमादमी पार्टी के नेता मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनोंने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया यह सिर्वाम आदमी पार्टी में हो सकता है अर्विन केजरिवाल जी के नितरत्व में हो सकता है कि एक फिर्स ताइम पॉलिटिशिन एक राज्य की मुख्यमंत्री बना मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनाव की टिकेट भी नहीं मिलती लेकिन अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया मुझे विधायक बनाया मुझे मंत्री बनाया और आज मुख्य मंत्री बनने की जिम्मेदारी भी है मैं खुश हूँ कि अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया है लेकिन जितना सुख आज मेरे मन में है आज उससे बहुत ज़्यादा दुख भी मेरे मन में दुख इसलिए कि दिल्ली के लोगफ्रिय मुख्य मंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रही है मैं आज ये जरूर कहना चाहती है आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरफ से दिल्ली की दो करोड़ जनता की तरफ से कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विंद केजरीवाल है भारतिय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विंद केजरीवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शडियन्त रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा आदमी जो अपनी IRS कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भारतिय जन्ता पार्टी ने भष्टा चार के आरोप लगा जोटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसी एडी को सी डिया को उनके पीछे छोड़ दिये उनको जोटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी सुप्रीम कोट ने केंद्र सरकार के मुँपे तमाचा मारा उनकी एजनसी के मुँपे तमाचा मारा उन्हें कहा कि इनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंज्रे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगा कोई और मुख्यमंतरी होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुर्सी बे बैठने के बारे लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास सो छोड़िये शायद दुनिया के इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है मैं जन्ता की अदालत में चाहूंगा जब दिल्ली की जन्ता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं जब दिल्ली की जन्ता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठ हूँ मुझे नहीं लगता कि हमें लोक्तंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा जो आज अर्विन केज्रीवाल जी ने देश के सामने रखा दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं अर्विन केज्रीवाल जी के स्टीफ़े से कर शाम मुझे एक बुजर्ग महिला मिली जब उन्हें खबर मिली थी कि अर्विन केज्रीवाल जी ने स्टीफ़ा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह है उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया उसके जूटे केस लगाए और बुज़र्द महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंत्री बनाना है तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले रहे हैं सभी दिल्ली वाले इतने गुसा हैं भातिये जंता पाटी के शड्यांत्र से नाराज हैं और अपने बेटे अपने भाई अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं क्यों देखना चाहते हैं दिल्ली वाले अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्य मंतरी क्योंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्य मंतरी हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिली उन्हें पता है कि अगर अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बिजली मिलनी बंद हो जाए उन्हें पता है कि अर्विन केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनके बच्चों के सरकारी स्कूल बदहाल हो जाएंगे उनको पता है कि अर्विन केजरीवाल जैसे भी मानदार व्यक्ती अगर मुख्यमंतरी नहीं रहे तो जो हस्पतालों में, सरकारी हस्पतालों में अच्छा इलाज मिलता है, मुस्ध दवाईयां मिलती हैं वो बंद हो जाएंगी उन्हें पता है कि अगर अर्विन केजरीवाल जी मुख्य मंतरी नहीं रहे तो मुखला क्लिनिक बंद हो जाएगी अर्विन केजरीवाल मुख्य मंतरी नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी बुज़र्गों की तीर्थ यात्रा बंद हो जाएगी क्योंकि उन्होंने देखा है कि भारतिय जनता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है किसी एक राज्य में भी वो फ्री बिजली अच्छे स्कूल, अच्छे हस्पताल, महला क्लिनिक फ्री बस यात्रा नहीं दे पाते हैं और एक इमानदार अर्विंद केजरीवाल है जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है तो दिल्ली के लोग, आम आदमी पार्टी के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक, चुनाव तक, मुक्यमंत्री होने के नाते अब एक ही उद्वेश से काम करेंगे कि हमें अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुक्यमंत्री बनाना है जब तक, मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को संभाल रही हूँ मेरा एक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भारतिये जन्ता पाटी, अपने एलजी साहब के थूँ दिल्ली वालों के खिलाफ शडियन तरचे की मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल में फ्री दवाईयां रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो मौला क्लिनिक बंद करने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो सरकारी स्कूलों को खराब करने की कोशिश करेंगे तो अगले कुछ महीने तक जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी और अर्वन केज रिवाल जी के मार्ट दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओं मेरा अपने सभी कारेकरताओं से, सभी विधायत साथियों से दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोध है आप मैंसे कोई मुझे बधाई मत दीशिएगा आप मैंसे कोई मुझे माला मत पहनाईएगा क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगठा है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज ने आज इस्तीफा दिया है मैं एक बार फिर अर्विन केजलीवाल जी का धन्यवाद करती हूँ और मैं दिल्ली के लोगों की तरह से फिर से एक बार ये कहूँगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद अर्विन के लिवाल जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाहिए